हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे आज के एपिसोड में। आज का हमारा टॉपिक है indicator. Indicator वर्ड मेरे ख्याल से सबने सुना होगा। जनरली indicator वर्ड सुनते ही मेरे दिमाग में या तो कार वाला indicator या फिर ट्रैफिक सिग्नल वाले indicators आते हैं। तो एक्चुअली रोल indicator का यही है टू इंडिकेट समथिंग। अब हम लोग यहाँ पे बात किसकी कर रहे हैं? chemistry. Chemistry क्या है? Is all about chemical reactions. Chemical reactions में जनरली होता क्या है, कुछ सब्सटेंसेस रिएक्ट करते हैं और कुछ नए सब्सटेंसेस फॉर्म होते हैं। बट एक्चुअली जो सब्सटेंसेस रिएक्ट कर रहे हैं और जो नए सब्सटेंसेस फॉर्म हो रहे हैं, हमें उनके नेचर के बारे में नहीं पता होता। अब हमें उनका नेचर फाइंड आउट करना है कि उनका नेचर क्या है, तो अपन किसकी हेल्प से कर सकते हैं? With the help of indicator. चलिए आज मैं आपके साथ एक छोटा सा इंसिडेंट शेयर करती हूँ। जब हम लोग स्कूल में थे तो हम लोग chemistry लैब्स में जाते हैं। लैब में हम जाते हैं तो बहुत डिफरेंट कलर के सॉल्यूशंस वहाँ प्रेजेंट है। अब अगर कोई मुझसे पूछे कि आप उसका नेचर बताइए कि कौन सा acidic है, कौन सा basic है और कौन सा neutral है, क्या हम लोग देख के बता सकते हैं? नहीं, हम लोग देख के नहीं बता सकते। चलिए कोई मुझे बोले acids are sour in taste and bases are bitter in taste, आप टेस्ट करके बता दीजिए। बट मैं टेस्ट करके भी नहीं बता सकती हूँ क्योंकि मुझे एक और प्रॉपर्टी पता है कि जो एसिड और बेसेस हैं ये कोरोजिव होते हैं। अगर अपन इनको कंज्यूम करेंगे तो ये हमें क्या कर सकते हैं, हार्म कर सकते हैं, हमारी स्किन को बर्न कर सकते हैं। तो ये वाला ऑप्शन भी खत्म। तो फिर हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? तो ये हमारे दिमाग में बहुत बड़ा क्वेश्चन है। जनरली लैब में हम लोग एक बहुत कॉमन टाइप का indicator देखते हैं, that is Litmus. Litmus की अगर हम लोग बात करें तो Litmus हमें दोनों फॉर्म में मिलता है, स्ट्राइप्स के फॉर्म में भी और Solution के फॉर्म में भी अवेलेबल होता है। Litmus की बात करें तो Litmus हमें लाइकेन प्लांट से मिलता है। जनरली वो कोल्ड टुंड्रा रीजन में ग्रो करते हैं। यहाँ पे अपन देखते हैं मेरे पास तीन टाइप के Litmus सॉल्यूशंस हैं, एक है पर्पल कलर, एक है ब्लू स्ट्राइप और एक है red stripe. Purple colour solution को जब मैं neutral के साथ रिएक्ट करवाऊंगी तो आप देखेंगे उसमें कोई भी कलर चेंज शो नहीं हो रहा है। But at the same time अगर ब्लू स्ट्राइप को मैं एसिड में इंसर्ट करूंगी तो उसका कलर हो जाएगा रेड, और एट the same time अगर रेड को मैं basic में इंसर्ट करूंगी तो उसका कलर क्या हो जाएगा, ब्लू। तो इससे आप बोल सकते हैं कि जो Litmus है वो तीनों टाइप के सॉल्यूशंस में डिफरेंट कलर्स क्या कर रहा है, शो कर रहा है। तो इससे अपन बहुत इजीली नेचर ऑफ Solution को क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसका नेचर बता सकते हैं। तो इससे हम लोग बोल सकते हैं कि जो Litmus है वो एक तरह से क्या है, indicator. इसी तरीके से हम लोग देखते हैं कि जो हमारी बेसिक प्रॉब्लम थी nature of solution find out करने की, तो वो हम with the help of indicators easily solve कर सकते हैं।
जनरली हम लोग देखते हैं बहुत डिफरेंट टाइप के और भी indicators हैं, लाइक हम लोग बोल सकते हैं China rose, phenolphthalein, methyl orange, hydrangea plant. तो ये सब हमारे क्या हैं, डिफरेंट indicators, जिनकी हेल्प से हम बहुत इजीली किसी भी Solution का नेचर फाइंड आउट कर सकते हैं। I hope आपको हमारा आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इससे आपको हमारे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस इजीली मिल जाएंगे। साथ ही आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए stay tuned and good bye.